गुड मॉर्निंग बच्चों। आठवीं कक्षा एक्सरसाइज 1.1, इसमें एक टॉपिक है ADDITIVE INVERSE, यानी कि योज्य प्रतिलोम। ये होता क्या है आज हम सीखेंगे। मान लीजिए हमारे पास एक संख्या है पांच। इस पांच में हम क्या प्लस करें तो हमारे पास उत्तर आएगा शून्य। आप जानते हैं पांच में से पांच माइनस करने पर हमारे पास आता है जीरो। क्या हम इस पांच माइनस पांच को ऐसा भी लिख सकते हैं, पांच प्लस माइनस पांच बराबर जीरो, क्योंकि प्लस इंटू माइनस होगा माइनस और आगे आ जाएगा पांच। इसका अर्थ यह है कि पांच में जब हमने माइनस पांच को प्लस किया तो हमारे पास आया जीरो। इसका अर्थ यह है कि पांच का योज्य प्रतिलोम है माइनस पांच। इसी प्रकार से माइनस पांच का योज्य प्रतिलोम है पांच। अगर इसके कुछ और उदाहरण देखें तो बहुत सरल है ये। अठारह का योज्य प्रतिलोम होगा माइनस अठारह। दस का योज्य प्रतिलोम होगा माइनस दस। माइनस छह का योज्य प्रतिलोम होगा छह। माइनस बारह का योज्य प्रतिलोम होगा बारह। इसी प्रकार से यदि हमारे पास बटे वाली संख्या हो जैसे कि एक बटा दो, तो उसका योज्य प्रतिलोम क्या होगा? माइनस एक बटा दो। माइनस तीन बटा चार, इसका योज्य प्रतिलोम होगा तीन बटा चार। माइनस आठ बटा पंद्रह, इसका योज्य प्रतिलोम होगा आठ बटा पंद्रह। उम्मीद करता हूं कि आपको योज्य प्रतिलोम अब निकालने आ गए होंगे।